हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज एक नए वीडियो के साथ फिर आपके सामने आने का मौका मिला है, जो कि ये दोस्तों ये हमारा मॉडल आंसर का जो वीडियो होगा ये थर्ड नंबर का पार्ट होगा और इसी थर्ड पार्ट को हम यहाँ पे डील करने वाले हैं। दोस्तों आज मैं फिर आप लोगों के लिए सीपीसी का आंसर लेकर के आया हूँ और वो इंपॉर्टेंट कौन-कौन सा आंसर होने वाला है, किस-किस पार्ट से मैं आपके लिए आंसर लेके आया हूँ, उन सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों यहाँ पे हम चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो हिंदी के लिए मैंने एक अलग से सेशन लिया है, जिसमें दोस्तों आज मैंने डील किया है आईपीसी के सेक्शन नंबर 76 को, आईपीसी के सेक्शन नंबर 84 को और आईपीसी के सेक्शन नंबर 85 को। उसमें मैंने एक अलग से वीडियो लिया है, उसी में मैंने डील किया है और उसमें डिटेल आंसर को एनालिसिस किया है कि किस प्रकार से आप अपने आंसर को उसमें मेंशन करेंगे, आप अपने आंसर को लिखेंगे। दोस्तों बिना देर किए हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों मैं आपको लिए एक जो कॉपी मिलता है, जो हमारे EXAMINATION में जब हम UP PCS-J के EXAMINATION में MAIN EXAMINATION में अपीयर होंगे तो हमको दोस्तों इसी प्रकार का एक कॉपी दिया जाता है जिसपे हमको अपने आंसर को लिखना होता है। इधर भी आपके लिए मार्जिन रहता है, इधर भी आपके लिए मार्जिन रहता है और नीचे भी आपको मार्जिन रहता है कि मीन्स कि उतने ही स्पेस में, ये जितना स्पेस दिया है इतने ही स्पेस में आपको अपने आंसर को लिखना होता है। और इसमें दोस्तों वर्ड लिमिट भी दिया रहता है कि हाँ इसी वर्ड लिमिट में आपके अपने आंसर को फ्रेम करना है, आपको इस वर्ड लिमिट से एक्सीड नहीं करना है। इसमें किसी भी प्रकार का आपको ना बी कॉपी मिलेगा ना सी कॉपी मिलेगा, जो आपका मेन कॉपी रहेगा वो ए कॉपी, और इसी ए कॉपी में आपके आपको पूरे आंसर को इसमें लिखना है और वो भी दिए हुए टाइम पे, ना आपको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा ना आपको कोई अलग से सीट दी जाएगी। तो दोस्तों ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि मैं आपको डेली देता रह रहा हूँ। और दोस्तों इसके साथ मैं आपसे ये भी उम्मीद करके रख रहा हूँ कि जब आप अपने आंसर को लिख रहे हैं तो आप वाइट सीट पे ही लिख रहे होंगे, क्योंकि हमको EXAMINATION में वाइट सीट ही मिलेगा, इसके अलावा कोई हमको सीट नहीं मिलेगा। देखिए जो नीचे मैं मार्जिन कर रहा हूँ इसी तरह से आपको मार्जिन नीचे भी दिया रहेगा और उसी मार्जिन के भीतर ही हमको इधर भी लाइन रहेगा, इधर भी लाइन, इसी के बीच हमको अपने आंसर को पूरा फ्रेम करना है। तो दोस्तों ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन था वो मैंने आपको शेयर कर दिया। दोस्तों आज आप लोगों के लिए मैं सीपीसी से क्वेश्चन लेके आया हूं, जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, what do you understand by jurisdiction of the court. अब जुरिस्डिक्शन ऑफ द कोर्ट से आप क्या समझते हैं, कौन सा जुरिस्डिक्शन हो सकता है कोर्ट का, क्या जुरिस्डिक्शन हो सकता है कोर्ट का, कौन कौन सा जुरिस्डिक्शन हो सकता है कोर्ट का, उन सभी कोर्ट के जुरिस्डिक्शन के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, अगर आप यूपी का EXAMINATION देते हैं, यूपी का जुडिशरी का MAIN EXAMINATION देते हैं, तो यहाँ पे आप डायग्राम में डायग्राम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन से भी अपने आंसर को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे लिख सकते हैं। दोस्तों उसका मैं अभी आपको एग्जाम्पल के तौर पे अभी मैं दिखाऊंगा इस पीडीएफ में मैंने किस प्रकार से डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन के माध्यम से मैंने आंसर को लिखा है। और ये इसलिए मैंने आंसर को लिखा है इस तरह से डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन में कि अगर आपको भी लगता है तो डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन में आप भी अपने आंसर को लिख सकते हैं। साथ साथ में केस लॉ आप नहीं लिखना भूलेंगे, यूपी का एग्जाम है तो। अगर कोई इलस्ट्रेशन आपको लर्न होता है तो आप इलस्ट्रेशन को नहीं लिखना भूलेंगे। अगर कोई EXAMINATION, कोई एग्जाम्पल इसके सपोर्ट में आता है आंसर की सपोर्ट में, तो आपको एग्जाम्पल भी आपको लिखना है। तो जो भी यहाँ पे हो सकता है वो सारी बातों को आपको लिखना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या पूछा गया, एक ही क्वेश्चन है, जुरिस्डिक्शन ऑफ द कोर्ट के बारे में पूछ रहा है, उसी को अलग लैंग्वेज में क्या पूछा है, what are the different kinds of jurisdiction under the code of civil procedure, कौन कौन से अलग अलग जुरिस्डिक्शन हो सकते हैं सिविल कोड के बारे में, उन्हीं सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। तो दोस्तों बिना देर किए हम इसके आंसर को स्टार्ट करते हैं। देखिए इस प्रकार के आंसर कैसे लिखना है। The term jurisdiction is not defined in the code. In Raja Soap Factory versus SP Sant Raj Supreme Court, Supreme Court held that the jurisdiction means the extent of the authority of the court. Jurisdiction का दोस्तों मतलब होता है कि अथॉरिटी होता है, मीन्स कि जो कोर्ट की अथॉरिटी होती है उसमें एक्सपेंडेशन करना, मीन्स कि उसको बढ़ावा देने की बात कर रहा है। To hear and determine a cause और a matter prescribed with reference to the subject matter, pecuniary value and local limits की बात कर रहा है। अब देखिए जब हम यहाँ पे डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से आप भी अपने डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन के माध्यम से इस तरह से आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन लिया है काइंड्स ऑफ जुरिस्डिक्शन में। तो दोस्तों हमारे पास तीन प्रकार के जुरिस्डिक्शन होते हैं। पहला पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन होता है जो कि मनी वैल्यू से डील करता है। सेकंड जो होता है दोस्तों हमारा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन होता है जो area wise, division wise, zone wise में डिवाइड होता है। और जो नेक्स्ट हमारा होता है वो सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन होता है जिसमें substantive law, substantive law, contract, TP etcetera की इन सभी चीज़ों के बारे में बात यहाँ पे की जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से भी आप चाहेंगे तो EXAMINATION में, आप MAIN EXAMINATION में, खास करके यूपी के EXAMINATION में ऐसे डायग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरह से डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन में आप अपने आंसर को लिख सकते हैं। तो देखिए अगर इस प्रकार से भी लिखते हैं तो आपका नंबर यहाँ पे नहीं काटा जाएगा, आपको नंबर और हो सके तो बढ़ा करके ही दिया जाएगा। मीन्स कि एग्जामिनर को लगता है कि आपका राइटिंग सही नहीं है, आपका नंबर दो नंबर तीन नंबर काट लें, लेकिन अगर वो डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन देखता है, देखता है कि नहीं बच्चे के इस चीज़ के बारे में जानकारी है, अगर राइटिंग थोड़ी सी खराब है, थोड़ी सी गड़बड़ है, तो उस पर नंबर आपका डिडक्ट नहीं किया जाएगा। अब फिर यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन क्या होता है, किसको हम लोग पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन कहते हैं, आखिर में पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन आया क्या यहाँ पे है, क्या कहता है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि सेक्शन नंबर सिक्स में पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन के बारे में डिफाइन किया गया है। Section 6 of the code provide that the court will have jurisdiction only over those suit the amount or value of the subject matter of which does not exceed does not exceed pecuniary limits of its jurisdiction. Some court have unlimited pecuniary jurisdiction, जैसे सेक्शन 15 में बताया गया। Section 15 of the code provide that every, every suit shall have instituted in the cost in the court of lowest grade and competent to try it. जो सेक्शन 15 हमको बताता है कि कोई भी अगर हमें केस फाइल करना होता है तो वो हम लोएस्ट ग्रेड के कोर्ट में क्या करते हैं, उस सूट को फाइल करते हैं। दोस्तों पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन के बारे में आप लोगों ने इतना देख लिया। अब इसी तरह से शॉर्ट शॉर्ट टर्मिनोलॉजी में आपको सारी चीज़ों को समझ करके दिमाग में बैठा करके रखना है, जिससे कि आप अपने MAIN EXAMINATION में जब आप आंसर फ्रेम करने जाएं तो आप वहां पे बेहतर से बेहतर आंसर को आप फ्रेम कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग देख सकते हैं टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन क्या होता है, कि टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन अभी आप लोगों ने डायग्राम में देखा है कि किस प्रकार से मैंने वहां पे बता दिया था।
Every court has a certain local limits outside of which it cannot exercise the jurisdiction. These limits are fixed by the statutes. For example, High Court has the territorial jurisdiction for the whole of the territory of the state and the Supreme Court has the territory throughout of the territory of India. Section 16 से लेकर के सेक्शन 20 तक, मीन्स कि section 16 to section number 20 deals with the territorial division. अब आपको ये पता चल गया कि हाँ सेक्शन नंबर 16 से लेकर के सेक्शन नंबर 20 के बीच में भी टेरिटोरियल डिवीजन के बारे में बात कर रहा है। और यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है जो हाई कोर्ट होता है स्टेट का, उसका पूरे स्टेट में मीन्स कि क्या होता है, अपना टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन होता है। जो सुप्रीम कोर्ट होता है वो पूरे इंडिया पे उसका टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन होता है और इसी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन के बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है नॉर्मली। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको अपने आंसर को फ्रेम करना है और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर को गेन करना है जिससे कि आप सेलेक्ट होके और इंटरव्यू तक पहुंचे। बात करते हैं दोस्तों सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन की। अब सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन क्या कहता है, अब इसमें किस प्रकार से हम करते हैं। It means a different types of suit और subject matter which a court is competent to decided certain, certain court can decided only a particular subject matter. For example insolvency से अगर हो गया तो इसके लिए क्या बनाया गया, court can decided matter relating to the insolvency. Insolvency से रिलेटेड अगर कोई कोर्ट बना तो आप उसमें जाएंगे। फैमिली की बात करते हैं, family court can decided matter relating to the family dispute. अगर कोई फैमिली से रिलेटेड मामला आ रहा है, अगर उसका डिस्प्यूट होता है तो हम कहाँ जाते हैं, हम भाग करके फैमिली कोर्ट जाते हैं और वहाँ पे क्या करते हैं, एडीआर का मैकेनिज्म जो फॉलो करना रहता है, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, उसको हम लोग यहाँ तो फॉलो करना होता है तो उसको हम लोग फॉलो करते हैं, नहीं तो हम लोग सीधे डायरेक्ट कहाँ जाते हैं, फैमिली कोर्ट में जाते हैं। तो ये सब्जेक्ट मैटर के बारे में बात कर रहा है कि किस सब्जेक्ट का आपका जो सूट है और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही हम वहाँ पे बात करके जाते हैं। अब देखिए according to section 9 of the court, court have jurisdiction to decide all suit of civil nature unless they are expressly और इम्प्लाइडली बार्ड। अब जो भी होता है उसको या तो कुछ जो होते हैं जिसको एक्सप्रेसली बार्ड किया जा रहा है और कुछ जो होते हैं उसको इम्प्लाइडली बार्ड किए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम इसके सपोर्ट में एक केस लॉ भी देखते हैं कि केस लॉ क्या कर रहा है। The Supreme Court in Chiranji Lal Shri Lal Goenka versus Jasjeet Singh and other observe that a decree passed by a court without jurisdiction on the subject matter goes to the root of the matter. वो रूट तक मीन्स कि उस मैटर के जड़ तक जाता है। Such decree is nullity on non est, और उसको नलिटी के बारे में बताया जा रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने आंसर को अगर सूट से अगर रिलेटेड आ रहा है तो आप देखिए किस किस सेक्शन को यहाँ पे आपने इन्वॉल्वमेंट किया। सेक्शन नंबर 9 को आपने इन्वॉल्व किया था, सेक्शन नंबर 15 को आपने इन्वॉल्व किया था, सेक्शन नंबर 20 से ले-, 15 से लेकर के सेक्शन नंबर 20 को आपने इन्वॉल्व किया था। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना आंसर को लिखेंगे तो आप अपने एग्जामिनेशन में अच्छा से अच्छा मार्क्स गेन कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपसे एक बात और भी बताना चाहूँगा कि अगर, अ, आपको लगता है कि आपका मार्क्स अच्छा आया है, 200 से ऊपर आपने मार्क्स गेन किया है, 210 नंबर 220 नंबर आपने जो भी मार्क्स गेन किया है, तो आपको main EXAMINATION की प्रिपरेशन करनी चाहिए। दोस्तों आप ये तमाम यूट्यूब पे जो अलग-अलग वीडियो बनाए जा रहे हैं कि नहीं इस बार 300 आपका मेरिट चला जाएगा, कट ऑफ जाएगा, 280 जाएगा, 270 जाएगा, 260 जाएगा। दोस्तों अभी ओरिजिनली मैं बताऊँ तो किसी को नहीं पता है कि कितना कट ऑफ जाएगा, और ये सिर्फ और सिर्फ पता है तो किसको पता है, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश को ही पता है कि कितना मेरिट जाएगा और कितना मेरिट नहीं जाएगा। तो दोस्तों आप लोग समय ना बर्बाद करें अपना मेरिट देखने में कि हाँ मैं मेरिट में, मैं कट ऑफ में हूँ कि नहीं हूँ, मैं हूँ कि नहीं हूँ। तीनों टाइम आप सुबह दोपहर शाम यही सोच रहे हैं, तो इसको सोचना आप बंद करिए और आप डेडिकेटेड होके अगर आपका 210 नंबर, 220 नंबर, 230 नंबर आ रहा है तो आप अपना main EXAMINATION की तैयारी करिए। दोस्तों देखिए जो कट ऑफ में आ भी जाता है, अगर वो मेन की तैयारी नहीं कर रहा है तो मान के चलिए वो कहीं ना कहीं वो बाहर हो जाएगा मेन से। और आप स्टैंडर्ड तरीके से यहाँ पे आपको प्रिपरेशन कराया जा रहा है, आपको डेली मॉडल आंसर करवाया जा रहा है। अगर आप सुटेबल नहीं है, अप्रोप्रिएट नहीं समझ पा रहे हैं इंग्लिश को, आप हिंदी वाला देखिए। अगर आप हिंदी वाला नहीं समझ पाते हैं तो आप इंग्लिश वाला देखिए। मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आपको दोनों लैंग्वेजेस में देखना चाहिए। वहाँ पे मैं आईपीसी करा रहा हूँ, यहाँ पे मैं सीपीसी करा रहा हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से जब आप अपने आंसर को फ्रेम करना सीखेंगे, इस प्रकार से जब मैं आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, मैं डेली आंसर लिख करके लेके आ रहा हूँ, उसको समझाने का कोशिश कर रहा हूँ, मैं सेवरल जगह से आंसर को पिक करता हूँ, फिर आपके लिए लिखता हूँ, फिर उसके बाद से लेकर के आ रहा हूँ। तो जो आप लोगों को तो EXAMINATION देना है, आप लोगों को तो इससे दुगुना मेहनत करना चाहिए। मीन्स कि मैं 25 पेज डेली लिखता हूँ तो आपको 30 से 35 पेज आपको डेली लिखना चाहिए, जिससे कि आपका मोटिवेशन और दुगुना हो सके। दोस्तों देखिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन की हम बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, अब सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है What do you understand by suit of civil nature? अब सूट ऑफ सिविल नेचर से अब क्या समझते हैं कि सूट जो होता है सिविल नेचर का कौन सा सूट जो होता है जो सिविल नेचर का होता है, when may exclusion of civil court jurisdiction be inferred. अब इसी के बारे में हम बात करेंगे। हमारा जो की पॉइंट मिल गया सूट ऑफ सिविल नेचर, हमें और कहीं हमको इनसे मतलब नहीं है, इनसे मतलब नहीं है, इनसे मतलब नहीं है, हमें मिल गया सूट ऑफ सिविल नेचर ना, हम सूट ऑफ सिविल नेचर के बारे में ही बताएँगे कि सूट ऑफ सिविल नेचर क्या होता है, इसके अंतर्गत क्या-क्या फॉल करता है और इसमें क्या-क्या एक्सक्लूजन ऑफ कोर्ट होता है, कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन क्या होता है, इन्हीं सभी चीज़ों पे हम बात करेंगे। दोस्तों कभी भी हमारे पास क्वेश्चन EXAMINATION में आता है तो पहले क्वेश्चन को हमें 2 मिनट ध्यान से पढ़ना है और क्या-क्या बातें कर रहा है उस की पॉइंट को यहाँ पे निकाल लेना है और उसी बातों को सोचना है और धीरे-धीरे अपने आंसर को फ्रेम करना है। और इसके अलावा कोई भी आपका, कोई भी रामबाण आपको नहीं दे सकता है, कोई भी आपको घोल करके नहीं पिला सकता है। जो मैं बता रहा हूँ इसी तरह से कोई भी आपको बताएगा कि आप कीवर्ड निकालिए, बेयर एक्ट पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन को लिखिए, एक क्वेश्चन को 5 बार, 6 बार, 7 बार लिखिए, उसके बाद से फिर ट्राई करिए कि आप इसको बंद करके, छुपा करके, मीन्स कि अपने प्रति ईमानदारी ला करके आप उस आंसर को कायदे से लिख पा रहे हैं कि नहीं लिख पा रहे हैं। अब देखिए इसका आंसर क्या होगा मेरे अकॉर्डिंग जो मैंने लिखा, the term civil is not define. जो टर्म होता है, जो सिविल वर्ड है वो सीपीसी में डिफाइन ही नहीं किया गया। The term civil is not define in the code. According to the dictionary meaning it prescribe private right and remedies of the citizen as citizens as.
citizen as distinguished from criminal, political, political, religious etcetera. इसी चीज़ के बारे में बताया जा रहा है जो उसका डिक्शनरी मीनिंग होता है। Suit of civil nature are suit between the subject dealing with the civil right, जो कि डील करता है सिविल राइट्स से डील करता है, उसी के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। अब यहाँ पे नेक्स्ट देखिए, court has jurisdiction to try, to try of civil nature unless the jurisdiction has been expressly और impliedly to be taken away की बात कर रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने आंसर को लिखते रहिए। जो कीवर्ड है उसको कीवर्ड को आपको एक्सट्रैक्ट करना है और कीवर्ड को ही आपको बार-बार लिखना है, अच्छे लैंग्वेज में लिखना है, अच्छी तरह से आप फ्रेम करना सीखना है। बस यहाँ पे मैं फ्रेमिंग आपको सिखा रहा हूँ। In the case the special court will, will have jurisdiction to try the suit, means कि यहाँ पे जो स्पेशल कोर्ट होता है उसको ज्यूरिसडिक्शन के बारे में बताया जा रहा है कि वो किसी भी सिविल सूट को क्या कर सकता है, ट्राई कर सकता है। In the case of special court will have jurisdiction to try the suit. For example में हम ले देख सकते हैं मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स किसी प्रकार का होता है, डिस्प्यूट और सिविल नेचर का हो सकता है, but the suit can not be filed in ordinary civil court because the legislature has enacted family court for this purpose. जो हमारा लॉ है, जो हमारा कोड है, उसके द्वारा क्या किया गया है, जो हमारे पार्लियामेंट है, अगर फैमिली कोर्ट बना दिया गया है तो हम उस डिस्प्यूट को कहाँ लेकर के जाएँगे। अगर हमारे पास फैमिली कोर्ट ऑलरेडी बना है तो हम उस डिस्प्यूट को दोस्तों फैमिली कोर्ट में ही लेकर के जाएँगे। हम इधर उधर भागेंगे नहीं कि नहीं हमारे पास फैमिली कोर्ट भी है लेकिन फिर भी हम डिस्प्यूट को कहाँ लेके जाएँगे, हम कोर्ट में ही लेके जाएँगे, हम फैमिली कोर्ट में नहीं लेके जाएँगे। नहीं, अगर आपके पास स्पेशल बना है फैमिली कोर्ट तो फैमिली कोर्ट में आप लेकर के जाइए अपने डिस्प्यूट को। अगर कोई मोटर व्हीकल एक्ट से अगर कोई रिलेटेड अगर कोई मैटर आता है तो आप मोटर व्हीकल एक्ट का जो ट्रिब्यूनल बना उसमें पहले आप अपने मैटर को लेकर जाइए, वहाँ पे सुनवाई होगा। अगर वहाँ पे सुनवाई नहीं होता है फिर आप अपने क्या करते हैं, आप अपील करिए कि हाँ वहाँ पे अच्छे से सुनवाई नहीं हो पा रहा है। अब यहाँ पे कुछ जो प्रोविज़न होते हैं उसको बार्ड भी कर दिया जाता है। अब किस प्रकार से दोस्तों बार्ड कर दिया जाता है, तो देखिए एक्सप्रेस बार्ड और इंप्लाइड बार्ड, दो प्रकार का बार्ड होता है कि जो सिविल सूट होता है इसको किस प्रकार से बार्ड कर दिया जाता है। Suit is said to be expressly barred when, देखिए ये यहाँ से आपका की पॉइंट हो जाता है, जो यहाँ पे मैंने लिया है ये की पॉइंट हो जाता है। देखिए when it is barred by the enactment for the time being in force, अगर वो किसी टाइम इन फोर्स में अगर वो बार्ड कर दिया जाता है तो उसको बार्ड माना जाता है। It is open to the legislature to bar jurisdiction of civil court when respect to a particular class of matter. Thus matter falling within the exclusion jurisdiction of industrial tribunal, income tax tribunal, tribunal, motor accident tribunal etcetera के बारे में बात कर रहा है। अगर इन सबों का ऑलरेडी ट्राइब्यूनल बना है तो दोस्तों आपको ट्राइब्यूनल में ही जाना है, जो कि ट्राइब्यूनल होता है, जो न्यायाधिकरण होता है, आपको न्यायाधिकरण में ही जाना है, बाकी कहीं आपको भाग करके नहीं जाना है। Expressly barred from the jurisdiction of the civil court, इन लोगों को अगर आपका ट्राइब्यूनल बना है तो आपको क्या किया जा रहा है, यहाँ पे एक्सप्रेसली बार्ड किया जा रहा है, मीन्स कि आपको विवक्षित रूप से बार्ड कर दिया जा रहा है कि आपको पहले अपने ट्रिब्यूनल में ही जाना है, उसके बाद से अगर नहीं मामला सुलझता है तब आप कोर्ट में जा सकते हैं। अब दोस्तों इंप्लाइडली बार के बारे में देख लीजिए कि इंप्लाइडली बार क्या होता है। A suit is said to be impliedly bar when it is barred by the general principle of law.
कब होता है बार? जब वो जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ से किसी तरह से बार्ड हो जाता है, और on ground of the public policy when a specific remedy is given in the statute it, it deprives, it deprives the person from the institution of a civil suit. Certain suit are also barred on the basis of the public policy. अगर कोई पब्लिक पॉलिसी का मामला है तो यहाँ पे आपकी सूट को क्या किया जा रहा है, इम्प्लाइडली बार्ड किया जा रहा है। उसी एक्सप्रेसली बार्ड और इम्प्लाइडली बार्ड, यही जो आपका मेन फैक्टर है, इसी के बारे में आपको घुमा फिरा कर बातों को लिखने का कोशिश करना है। अब यहाँ पे इसके सपोर्ट में हम केस लॉ ले देखते हैं। In the leading case of South Delhi Municipal Corporation versus Today Homes and Infrastructure Private Limited, सन 2002 का, सन 2020 का ये मामला है, ये लीडिंग केस है, इसीलिए इस लीडिंग जजमेंट को मैंने यहाँ पे लिया। Held that the court jurisdiction is barred by necessary implications when right and liability is created by the statute and that status provided machinery for enforcement of such rights and where the status gives finality of such order of the special tribunal, the civil court jurisdiction must be, must be held to the excluded if there an adequate remedy to for it for the civil courts it's normally, normally done in, done in a suit. जो नॉर्मली डन किया जाता है उसी के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है, जो केस लॉ मैंने लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मैं दिखाने के लिए ये लाया हूँ, what, what the suit is civil nature. दोस्तों कौन कौन सा सूट जो होता है जिसको हम लोग सिविल नेचर का सूट कहते हैं। जैसे देखिए फर्स्ट यहाँ पे suit relating to right to property, अपने आंसर में ये सारी बातों को आपको लिखना होगा अगर इस प्रकार से क्वेश्चन आ रहा है तो। जो right relating to the suit relating to the right to properties है, ये भी हमारा सिविल नेचर का सूट है। Suit, suit for the damages for, uh, civil wrong, ये भी हमारा सिविल नेचर का है। फिर उसके बाद से suit of breach for contract, ये भी हमारा सिविल नेचर का है। फिर suit for relating to the rights of worship, ये भी हमारा सिविल नेचर का है। फिर हमारे पास सिविल नेचर का ये भी आ रहा है the right, the relation to the suit relating to partnership से जो भी मामला आता है, ये सभी हमारा सिविल नेचर का मामला होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कि सिविल नेचर का कौन-कौन सा मामला होता है। अब हमारे पास जो इंपॉर्टेंट केस आ जाता है वो केस इंपॉर्टेंट होता है इसलिए क्योंकि सीपीसी में अगर हम ज्यूरिसडिक्शन की बात करते हैं और धूलाबाई का केस हम नहीं लिखते हैं तो हमारे आंसर को कहीं ना कहीं अधूरा माना जाएगा, क्योंकि ये एक मैंडेटरी प्रोविजन है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया हुआ जजमेंट है। In case of Dhulabai versus State of Madhya Pradesh, Supreme Court held that every presumption uh, should be made in the favor of jurisdiction of the court and the provision of exclusion of jurisdiction must be statically constructed. इसी के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। आपको केस लर्न याद रखना पड़ेगा। Dhulabai versus state of Madhya Pradesh का मामला है और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये डिसीजन दिया गया था। दोस्तों अभी आप लोगों ने देखा कि कौन-कौन सा सूट जो होता है वो सिविल नेचर का हो। अब कौन-कौन सा सूट देखिए, कौन-कौन सा जो सूट होता है वो सिविल नेचर का नहीं होता है, नॉट ऑफ सिविल नेचर। जैसे suit involving mainly caste question से है, मीन्स कि किसी भी जाति के धर्म से क्वेश्चन उठ रहा है तो ये सिविल नेचर का नहीं है। सूट अगेंस्ट पब्लिक पॉलिसी का है तो सिविल नेचर का नहीं है। Suit relating to the purely religious right, और सेरेमनीज का है तो ये सिविल नेचर का नहीं है। Suit relating to political question का है तो ये सिविल नेचर का नहीं है। दोस्तों जब आप अपने आंसर को तीन से चार बार पांच बार आप लिखेंगे तब आपको ये सारे पॉइंट आपके दिमाग में क्या होने लगेगा, घूमने लगेगा। और यही पॉइंट्स को मैंने आगे बार बार करके लिखा है कि हाँ, इस किसी को एक्सप्रेसली बार्ड किया जा रहा है तो किसी को इम्प्लाइडली बार्ड किया जा रहा है, तो कौन सिविल नेचर का है कौन सिविल नेचर का नहीं है, उसी सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बताने का मैंने पूरा प्रयास किया है जो कि आपके EXAMINATION के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जब आप इस आंसर को तीन से चार बार लिखेंगे तो आपका दिमाग अलग काम करेगा, आप अलग बुक में सर्च करेंगे कि हाँ किस प्रकार का आंसर फ्रेम किया जा रहा है अलग-अलग बुक में, अलग-अलग तरीके से आप बुक को पढ़ना सीखेंगे। और उसके बाद से जब आप हमारा भी ये मटेरियल देखेंगे, आप अन्य कुछ भी मटेरियल देखेंगे, जब मटेरियल आपके पास ज़्यादा कलेक्ट हो जाएगा तो ज़्यादा मटेरियल जब आपका पास हो जाएगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आपको ये करना है कोशिश कि आपको अपने बेयर एक्ट पे सेंट्रिक रहना, और बेयर एक्ट के ही अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे पूरा आंसर को फ्रेम किया है और इसी प्रकार से आप भी अपने आंसर को फ्रेम करने का कोशिश करिएगा। ज़्यादा बुक कलेक्ट करने के चक्कर में ना पड़िएगा क्योंकि EXAMINATION हाल ही में है और ज़्यादा बुक कलेक्ट करने लगेंगे तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाएगा, ना आप आंसर को लिख पाएंगे ना आंसर को आप पढ़ पाएंगे। अब दोस्तों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। डिफाइन द टर्म्स के बारे में बता रहा है कि कुछ टर्म दिया होता है, कुछ टर्म को डिफाइन करने के लिए पाँच पाँच नंबर में हमारे EXAMINATION में अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। दोस्तों मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन तो दबाना बिल्कुल ही ना भूलिएगा, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट लेकर के आ रहा हूँ UP PCS-J के रिगार्डिंग, तो वो सारा अपडेट आपको मिलता रहे। दोस्तों अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है, अगर इस सेशन को मैं कंटिन्यू रखूँ तो आप दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि ये सेशन आपके लिए किस प्रकार से हेल्पफुल हो रहा है। क्या इंग्लिश का सेशन ही आपके लिए सफिशियंट है कि हिंदी का सेशन आपके लिए सफिशियंट है। जो आपका क्वेरी होगा वो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दोस्तों बता सकते हैं। उसके लिए मैं आपके कमेंट को मैं अच्छे दिल से पढ़ता हूं और उस पर मैं रिप्लाई भी करता हूं। मैं हर एक कमेंट को अच्छे से पढ़ता हूं और उसका रिप्लाई भी देता हूं। देखिए define the terms, in terms को डिफाइन करना है। Right to take out of religion procession के बारे में बात कर रहा है, राइट टू पर्दा नसीन लेडी टू ऑब्जर्व की बात कर रहा है, राइट टू फ्रेंचाइजी की बात कर रहा है, right to worship in temple. दोस्तों इस प्रकार से पाँच पाँच नंबर का आपसे डिफाइन करने के लिए कभी कभार EXAMINATION में पूछ लिया जाता है। अगर इस प्रकार से हम नहीं पढ़े रहते हैं तो हमारे लिए वो थोड़ा सा दिक्कत कर देता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे ले रहे हैं right to take out religious procession के बारे में कि हाँ राइट टू रिलीजियस प्रोसेशन क्या होता है। Person having faith in any religion are entitled to take out religious procession throughout public streets. The right is a religious right which is conferred and protected. A suit to enforce the right to take out religious procession is a suit of civil nature. इस सूट को हम लोग सिविल नेचर का दोस्तों सूट मानते हैं। ये जो सूट होता है राइट टू रिलीजन का, इसको सिविल नेचर का सूट मानते हैं। जब दोस्तों आपको मैटर ना मिले तो यहाँ से भी आप मैटर को क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा एक्सट्रैक्ट करके आप अपने आंसर में डील कर सकते हैं, आप अपने आंसर में लिख सकते हैं।
बात करते हैं यहाँ पे सेकंड, राइट टू पर्दा नसीन लेडी टू ऑब्जर्व पर्दा, मीन्स कि जो पर्दा नसीन महिला होती हैं, जो कि सी I P C में भी, सी आर पी सी में भी बताया गया है, जब अरेस्ट हम लोग करने जाते हैं सेक्शन नंबर 47 में बताया गया है कि जब किसी भी व्यक्ति को हम लोग अरेस्ट करने जाते हैं, अगर किसी घर में पर्दा नसीन महिला होती है तो हमको उसको क्या करना होता है, हमको उसे अप्रोप्रिएट टाइम देना होता है कि क्या करे, वो किसी ऐसे स्थान पर चली जाए जहाँ पर वो, वो किसी भी पुरुष के सामने नहीं आती है। तो वही पर्दा नसीन महिला के बारे में बात कर रहा है। Right of parda nasheen women to observe parda is a customary right, वो उसका क्या होता है, एक प्रकार का कस्टमरी राइट होता है। Relating to, relating to privacy, hence a suit to enforce the right is a suit of civil nature. और वो जो उसका राइट होता है इस प्रकार का करने का, वो सिविल नेचर का इसका राइट होता है। इस प्रकार से जब दोस्तों पाँच पाँच नंबर में आ जाता है और हम वो उस टाइम ये जो पर्टिकुलर मैटर होता है वो नहीं मिलता है, तो हमें लगता है कि यार मैंने पढ़ा तो क्या पढ़ा, इस चीज़ को बस मैंने नहीं पढ़ा था क्या। अब राइट टू फ्रेंचाइजी की बात कर रहे हैं। Right to franchise is the legal right conferred by the status to eligibility voter. If a person is eligible to vote, he or she can file a suit to enforce such right, the suit of civil nature. ये भी सूट क्या होता है दोस्तों, ये भी जो सूट होता है वो सिविल नेचर का सूट माना जाता है। अब हमारे पास जो नेक्स्ट आ जाता है right to worship in temple. अब हमारे पास राइट होता है वर्शिप करने का टेम्पल में, ये भी जो दोस्तों हमारा सूट होता है ये भी सिविल नेचर का सूट होता है। Right to worship in a temple is a religious, religious right what is conferred and protected by the part third of the constitution of India as well. A suit to enforce such right is a suit of civil nature. इस प्रकार का जो भी राइट होता है उसको हम लोग सिविल नेचर का राइट मानते हैं। दोस्तों ये रहा आज का पूरा सेशन जो कि मैंने आपके लिए लेकर के आया, जो कि आज आंसर फ्रेमिंग से था, जो कि मैंने मॉडल आंसर आप लोगों के सामने इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैंने डिस्कस किया। दोस्तों बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप MAIN EXAMINATION में आप मान के चलिए कि आप MAIN EXAMINATION में अपीयर होंगे और पॉजिटिवली इस बात को मानिए कि आप MAIN EXAMINATION में अपीयर होंगे। ठीक है, आप यूपी के लायक थोड़े से आपके नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन किसी न किसी स्टेट के आप MAIN EXAMINATION में अपीयर होंगे और MAIN EXAMINATION में आप अपीयर होंगे उससे पहले आप, आपके पास अप्रोप्रिएट टाइम है, आप अपना मेन का प्रिपरेशन करिए दोस्तों और अच्छे से अच्छा प्रिपरेशन करिए, जिससे कि आप किसी भी MAIN EXAMINATION में बैठते हैं तो वहाँ से आप फाइनल सिलेक्शन लेकर के आई हैं। यही मेरी गुड विशेष है आप लोगों के साथ। और दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ, फिर नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर आपसे मिलते हैं। Thank you दोस्तों।